नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान अमेरिका की रिपब्लिकन पार्टी से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार Vivek Ramaswamy ने अमेरिका से एडिशनल फंड्स मांगने के लिए Ukraine के राष्ट्रपति Volodymyr zelensky की कड़ी आलोचना करते हुए कहा कि अगर मैं अमेरिका का राष्ट्रपति चुना गया तो सबसे पहले मैं Ukraine को दी जाने वाली सहायता में कटौती करूंगा। फिर उन्होंने कहा कि मुझे तुष्टीकरण से भी समस्या है, हमें अमेरिकन लोगों के बीच में आना होगा। सिर्फ इसलिए कि पुतिन एक दुष्ट तानाशाह है, इसका मतलब ये नहीं है कि Ukraine भी कोई बहुत अच्छा है। Ukraine ने अपने देश में 11 अपोजिशन पार्टीज को बैन करके रखा है। Ukraine एक ऐसा देश है जिसने सारी मीडिया हाउसेस को कंसोलिडेट करके एक स्टेट मीडिया बना दिया है जो सिर्फ zelensky का ही गुणगान करती है। अभी पिछले हफ्ते zelensky ने एक नाजी सोल्जर की तारीफ करते हुए अमेरिका को धमकी दी है कि जब तक उसे और ज़्यादा फंडिंग नहीं मिलती है तब तक अमेरिका अपने इलेक्शंस नहीं करा सकता है। दोस्तों जिस तरह से जो बाइडन Ukraine फंडिंग को लेकर ऑब्सेस्ड हैं, इनकी ओपोजिशन रिपब्लिकन पार्टी इसका विरोध कर रही है कि बिलियंस ऑफ डॉलर्स की मिलिट्री और फाइनेंशियल असिस्टेंस भेजने के बाद भी Ukraine रशिया के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने में कामयाबी हासिल नहीं कर पा रहा है। और फंडिंग का दोस्तों सीन भी ऐसा है कि सिर्फ अमेरिका अकेला ही थोड़ी ना फंडिंग भेज रहा है, यूके, जर्मनी और कनाडा से भी Ukraine को समय-समय पर फंडिंग मिलता गया है। मगर Ukraine की काउंटर ऑफेंसिव फेलियर का भुगतान करते करते सिवाय जो बाइडन के पूरा अमेरिका थक चुका है। और zelensky को भी ये डर है कि कहीं अगर जो बाइडन की democratic party US presidential election हार गई और रिपब्लिकन पार्टी से कोई यूएस प्रेसिडेंट बन गया तो वो उनको मिलने वाली फंडिंग को या तो रोक देगा या फिर उसमें कटौती कर देगा। और Vivek Ramaswamy की स्टेटमेंट के बाद ये चीज़ और भी क्लियर हो चुकी है। दोस्तों अभी जिस दिशा में यूक्रेन वॉर जा रहा है इससे बहुत ज़्यादा संभावना ये है कि ये युद्ध जारी रहेगा और आखिर में जितनी टेरिटरी रशिया क्लेम करता है उतना रशिया ले ही लेगा। मगर इस युद्ध का जो भी परिणाम होगा सो होगा। इससे रशिया और Ukraine के बीच या रशिया और वेस्ट के बीच जो कंपटीशन है वो कभी खत्म नहीं होगा। दोस्तों आज से तीन महीने पहले Ukraine ने रशिया के अगेंस्ट काउंटर ऑफेंसिव प्रोग्राम शुरू किया था, मगर रशिया के अगेंस्ट Ukraine का काउंटर ऑफेंसिव प्रोग्राम बुरी तरह से फेल हो चुका है। जिस ग्रे जोन को लेकर यानी जिस जमीन को लेकर रशिया और Ukraine के बीच हैवी कंटेस्ट है, जो रशिया की मेन लाइन ऑफ डिफेंस के सामने की जमीन है, तीन महीने हो चुके हैं Ukraine रशियन सोल्जर्स को वहां से एक इंच भी हटा नहीं पाई है। Ukraine ने बैटलफील्ड पर जितनी वेपनरी अभी तक भेजी है उसका 20% रशियंस ने डिस्ट्रॉय कर दिया है। जो टेरिबल फाइटिंग मशीन्स यूएस और यूरोप से Ukraine को दी गई थी ये उनका भी प्रॉपरली इस्तेमाल नहीं कर पाए।
और रशियन स्ट्राइक के आगे ढेर हो गए। यूक्रेनियन सोल्जर्स को कैजुअल्टीज आई सो अलग, साथ में नेटो की ओर से जो नौ काउंटर ऑफेंसिव ब्रिगेड्स भेजी गई थी उनको भी रशियंस बैटलफील्ड पे चबा के खा गए। तो Ukraine की जवाबी कार्रवाई शुरू से ही बेकार थी। इन शॉर्ट, यूक्रेनियंस प्लान्स को एग्जीक्यूट ही नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की वेस्टर्न मिलिट्री डोनेशंस ने Ukraine की मिलिट्री को शक्तिशाली बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करी है। एडवांस्ड बैटल टैंक्स और नेटो की ट्रेंड ट्रूप्स ने Ukraine को रशिया के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने में सहायता ज़रूर की है, मगर Ukraine के जो नए सैनिक हैं ये एकदम अनटेस्टेड और इनएक्सपीरियंस्ड है। कंबाइंड आर्म्स वॉरफेयर के बारे में इनको कोई अनुभव नहीं है, जिसके कारण सभी वेस्टर्न मिलिट्री सिस्टम्स और ट्रेनिंग मिलने के बाद भी Ukraine रशिया के खिलाफ कंबाइंड आर्म्स ऑपरेशंस करने में स्ट्रगल कर रहा है। काउंटर ऑफेंसिव के शुरुआती दिनों में यूक्रेनियन फोर्सेस ने Russian main line of defence को ब्रेक थ्रू करके कंबाइंड आर्म्स ऑपरेशंस करने की कोशिश की थी, मगर रशियन डिफेंस बहुत ही सॉलिड और एक्सपीरियंस्ड है, जिसके कारण रशियन फोर्सेस ने यूक्रेनियन फोर्सेस को बड़े पैमाने पर क्षति पहुंचाई। अब यहाँ पे आप एक चीज़ देखो, आप चाहे कितनी भी कंपाइल्ड, ट्रेंड और मैकेनाइज्ड डिफेंस फोर्सेस को लगा दो, रशिया की आर्मी के अगेंस्ट आप ऐसे फॉरेन एड ले लेकर Russian main line of defence को तोड़ नहीं सकते और ना ही आप उनकी एम्यूनेशन को ख़त्म कर सकते हो। यही एक बड़ा कारण है कि Ukraine की बैटलफील्ड टैक्टिक्स फेल होती जा रही है और Ukraine को इसी कारण से बार-बार additional logistical and supply challenges का सामना करना पड़ रहा है। अमेरिका उनको एडवांस्ड वेपन्स तो दे ही रहा है, मगर Ukraine को अभी ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड इंजीनियरिंग इक्विपमेंट की है, क्योंकि रशिया इन्हीं इक्विपमेंट्स को ज़्यादा टारगेट कर रहा है। दूसरी चीज़, Ukraine भारी मात्रा में गोला बारूद जला रहा है और Ukraine कई अलग-अलग देशों से विभिन्न प्रकार के हथियारों पर भी निर्भर है। तो एकदम से नए हथियार मिलना, फिर उनका परफेक्टली इस्तेमाल भी करना, ये Ukraine के लिए पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। मान लीजिए जो आर्टिलरी वो लोग यूज़ कर रहे हैं, गोला बारूद की भी क्वालिटी और क्वांटिटी उसी हिसाब से होनी चाहिए। तो यूक्रेनियंस बड़ा ही कॉम्प्लिकेटेड ऑफेंसिव ऑपरेशंस चला रहे हैं, but Ukraine has no choice. और ठीक ऐसे समय पर पोलैंड से ये खबर निकल कर आ रही है कि पोलैंड अब Ukraine को कोई भी हथियार नहीं देगा, क्योंकि पोलैंड अब खुद को सबसे आधुनिक हथियारों से लैस करने पर फोकस करना चाहता है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पोलैंड Ukraine के साथ 530 किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है और इस वॉर में Ukraine का सबसे बड़ा सपोर्टर भी रहा है। पोलैंड Ukraine को 4 बिलियन डॉलर्स की मिलिट्री एड भी दे चुका है, जिसमें लेपर्ड टैंक्स, आर्मर्ड व्हीकल्स और हाउइट्जर्स आर्टिलरी वेपन भी शामिल है।
और इसी के साथ मैं एक और चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि यूएस और यूके के साथ पोलैंड वो तीसरा देश था जिसने इंटरनेशनल कम्युनिटी से Ukraine को एड भेजने की अपील की थी। यूएस यूके के साथ पोलैंड भी सबसे पहले Ukraine के सपोर्ट में खड़ा था। तो पोलैंड की तरफ से हथियार ना मिलने की News Ukraine के लिए सच में बैड News है। और ऊपर से Vivek Ramaswamy की ये स्टेटमेंट कि अगर मैं अमेरिका का राष्ट्रपति चुना गया तो सबसे पहले मैं Ukraine को दी जाने वाली सहायता में कटौती करूंगा, ये Ukraine के लिए एक नई टेंशन वाली बात है। एंड फाइनली इस इशू को लेकर मैं कमेंट्स में आप सभी के ओपिनियंस जानना चाहूँगा। I wish you all a very good health. जय हिंद।